तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको जाईया, पिंग्मिन्टेशन, ब्राउन स्पोर्स का पूरा इलाज बताऊंगी जाईया याए मेलास्पा की प्रकिलम में तब होती है जो हमारी के अंदर म मेलनुसाइस जो कि स्किन का रंग बनाने का काम करती हैं किसी कारण से ज्यादा रंग बनाने लगती fluff इसकी वजह से हमारी स्किन में कई तरह के दाग जिनका रंग कभी भूरा, सफेद, काला या लाल हो जाता है। ये प्रॉब्लम वैसे तो महिलाओं और पूर्सों में दोनों में देखी जा सकती हैं। पर ज्यादा तर महिलाओं में ये प्रॉब्लम अधिक होती है। हमारी स्किन में कई प्रकार के दाग हो सकते हैं, जिन में से हैं मुहासों के दाग, चिकन पॉक्स के बाद जो रह जाते हैं वे दाग उमर बढ़ने की वज़ा से भी सकिन दाग दपे से भढ़ जाते हैं। लीवर में प्रॉब्लम की वज़े से भी इसकिन में दाग धब्बे हो जाते हैं सरीर में हार्मोनल बदलाव जिन में प्रेगनेंसी या बर्थ कंट्रोल पिस लेने की वज़े से या जो ज्यादा दर्थ की गोलियां बीना सोची समझे खाते हैं उन्हें भी मेलाजमा की जैसे भी हमारी स्किन में दाग धब्बे हो जाते हैं तरह तरह के क्रीम लोशन जो मार्केट से लाके बीना उसके बारे में अच्छे से जाने लगा लेते हैं और उनमें जो हानिकारक कैमकल्स होते हैं उनकी वज़े से भी या तो इसकिन लाल हो जाती है या खुजली होने लगती है और धीरे धीरे स्किन में दाग धब्बे बनने लगते हैं तो चलिए अब बात करते हैं इसके ट्रेट्मेंट की हार्मोन के इन बैलेंस की वज़ा से होने वाले मेलाजमा या इसकिन पिंग्मिंटेशन का ट्रेट्मेंट है तीन दवाईयों का कॉंबिनेशन ये ग्लेन मार्क फार्मा की ट्राइगलो क्रीम के नाम से या एचपील फार्मा की मेलेलाइट एकसल के नाम से मिल जायेगी इसे सिर्फ राप में सूने से पहले चेहरे को साधे पानी से धुलने के बाद लगाएं दिन में इसे ना लगाएं दिन में सिर्फ कोई जेंटल संस क् जिनका SPF 30 से 40 हो लगाएं जो भी क्रीम बताई हैं उनको कम से कम 3 से 5 महीने तक लगाएं ये क्रीम सिर्फ मेलाजमा के लिए है उन्हें ये लोग बिल्कुल ना लगाएं जिनको किसी चोट की वज़ा से छोटे दाग आये हों या इसे ऐसा फेर्नेस क्रीम भी बिल्कुल ना यूज़ करें और एक बहुत इंपोर्टेंट बात इन क्रीम को वो महीलाएं बिल्कुल ना लगाएं जो प्रेगनेंट हैं या बच्ची को दूद बिलाती हैं और इनको यूज़ करने से पहले इसकिन टेस्ट करना बिल्कुल ना भी भूलें जब चाहियां ठीक हो जाएं तो इसकिन का अच्छे सिध्यान रखे ताकि ऐसी प्रोब्लम फिर से ना आए और ये खासकर कोशिश करें कि फेसवास साबन यूज़ ना करें और जब भी धूप में निकले तो संस्क्रीम जरूर लगाएं और बीना सोचे समझे कोई फेरने स्क्रीम ना लगाएं तो दोस्तों उमीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इससे आपको मदद मिलेगी लास्ट में आपसे एक दिल से रिक्वेस्ट है कि अगर आप यहां तक मेरी वीडियो देखी रहे हैं तो प्लीज एक छोटा सा लाइक कर दीजिए आगे भी इसी तरह की जानकारी से भर्पूर वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें अगर आपके फैमली या रिलेटिप्स को भी मिलास्बा की प्रोप्लम है तो उनके साथ भी शेयर करें साथ ही साथ अगर आप किसी और हेल्थ से रिलेटड जानकारी चाहते हैं या कोई सुझाओ देना चाहते हैं तो तेर किस बात की कमेंट में हमें बताएं हम आपके सुझाओ पर जरूर काम करेंगे इसी के साथ आग्या देजिए और अपना प्यार सपोर्ट बनाये रखें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखें